वेलकम बैक दोस्तों, पीयूष जोन के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम प्रतिशत के भाग चार में कुछ बचे हुए चार पाँच क्वेश्चन और हैं, उन्हें कर कर इस पार्ट को समाप्त करेंगे। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, एक परीक्षा में पैंतीस प्रतिशत विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए, चार सौ पचपन विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हुए, तो कुल कितने विद्यार्थी बैठे परीक्षा में? तो कहने का मतलब है, जब भी उत्तीर्ण हमें दिया हुआ है उत्तीर्ण का प्रतिशत और जो संख्या दी हुई है अनुत्तीर्ण की दी हुई, तो अगर परीक्षा में सौ परसेंट विद्यार्थी बैठे हों, ठीक है, अगर परीक्षा में सौ परसेंट विद्यार्थी बैठे हैं और उसमें से अगर पैंतीस परसेंट विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए हैं तो फेल कितने परसेंट विद्यार्थी हुए हैं? तो पैंसठ परसेंट विद्यार्थी हमारे फेल हुए हैं, माइनस कर लेंगे इसमें से, तो पैंसठ परसेंट विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हुए हैं और हमें अनुत्तीर्णों की संख्या दे रखी है पैंसठ परसेंट विद्यार्थी बराबर चार सौ पचपन के, क्योंकि देखिए जो संख्या हमें चार सौ पचपन दे रखी है वो प्रतिशत में हमें पैंसठ परसेंट के बराबर है, तो इक्वेशन बराबर तभी सेट होती है जब दोनों और इक्वल इक्वल मान हो, यानी कि यहाँ परसेंटेज जो है ना पैंसठ परसेंट वो किसके चार सौ पचपन के बराबर है। कुल विद्यार्थी मान लेते हैं हम एक्स, एक्स का पैंसठ परसेंट बराबर चार सौ पचपन के, तो एक्स का पैंसठ परसेंटेज में बटे में सौ बराबर चार सौ पचपन, पाँच से काटे पाँच नम पैंतालीस, पाँच एकम पाँच, तेरह से तेरह पंजे पैंसठ, तेरह एकम तेरह, तेरह सत्ते इक्यानवे, तो एक्स बराबर सात सौ स्टूडेंट्स। तो कुल कितने परीक्षार्थी थे? सात सौ स्टूडेंट्स। जब भी बराबर के दोनों और एक जैसी एक जैसे मान हो तो हम कुल विद्यार्थी या कुल जिसकी भी संख्या हो वो कुल निकाली जा सकती है, तो आंसर बराबर सात सौ। अगला है क्वेश्चन हमारा, एक परीक्षा में एक विद्यार्थी ने बीस प्रतिशत अंक प्राप्त किए तथा वह तीस अंकों से फेल हो गया। इसी परीक्षा में एक दूसरे विद्यार्थी ने बत्तीस प्रतिशत अंक प्राप्त किए तथा वह उसे उत्तीर्ण होने से बयालीस प्रतिशत बयालीस अंक अधिक मिले। उत्तीर्ण होने के लिए न्यूनतम प्रतिशत अंक बताने। तो इस, इस प्रश्न में आपको तीन बातें ध्यान रखनी है। जब भी अंक कम या कम दिए हों तो माइनस होगा, जब अंक अधिक अधिक हों तो भी माइनस होगा, जब अंक अधिक कम हो तो प्लस होगा और कम अधिक हो तो भी प्लस होगा। अंकों की बात कर रहा हूँ, प्रतिशत की नहीं। प्रतिशत हमेशा, प्रतिशत का हमेशा हम डिफरेंस लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने हंड्रेड लगाना ही है हर बार, हंड्रेड इंटू अंक क्या है, एक में फेल हो रहा है और एक में अधिक अंक ला रहा है, मतलब कम ज़्यादा अंक हैं तो दोनों क्या होंगे, जुड़ जाएंगे। पैंतीस और बयालीस, तीन दो चार तीन सात, और प्रतिशत का अंतर बत्तीस परसेंट और बीस परसेंट, दो, तीन में से दो गया एक बारह बारह छंग बहत्तर। तो ये छः सौ जो हमारे आ गए, पूरी परीक्षा में जितने भी पेपर होंगे उन सबका कुल अंक हमारे छः सौ आ गए। उसने पूछा है कि हमें बताना क्या है कि न्यूनतम प्रतिशत अंक। तो हमें पहले ये देखना होगा कि एक विद्यार्थी अंक कितने ला रहा है। तो पहला जो विद्यार्थी है ना, एक विद्यार्थी दो, बीस परसेंट अंक प्राप्त कर रहा है। तो छः सौ का कुल अंक का बीस परसेंट प्राप्त कर रहा है, यानी कि बीस परसेंट अंक प्राप्त कर रहा है। और किससे तीस अंकों से फेल हो गया। अगर वह तीस अंक और लिया था तो पास हो जाता, फेल होने होने की बजाय। तो यही इक्वेशन बन गई हमारी, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसल, छः दूना बारह, एक सौ बीस प्लस तीस, एक सौ पचास। तो अब हमें बताना है कि जो ये ये अंक हैं कि वो छः सौ में से अगर डेढ़ सौ अंक लिया है तो वो सभी विषयों में पास हो जाएगा। तो हमें बताना है कि कितना प्रतिशत न्यूनतम। तो डेढ़ सौ प्रतिशत है, छः सौ से तुलना करनी है गुणित सौ, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसल, छः कम छः, छः दूनी बारह, बचा कितना तीन, छः पंजे की तीस। तो न्यूनतम प्रतिशत अंक कितने हैं? पच्चीस प्रतिशत, यही हमारा आंसर है, पच्चीस प्रतिशत हमारा आंसर है। अब बढ़ते हैं हम आगे सवाल की ओर। एक चुनाव में दो उम्मीदवारों ने, दो उम्मीदवारों में से एक ने कुल वैध मतों का पचपन प्रतिशत अंक प्राप्त किए, बीस मत परसेंट मत अवैध घोषित कर दिए गए। यदि कुल मतों की संख्या पिचहत्तर सौ हो तो दूसरे उम्मीदवार ने कितने, कुल कितने वैध मत प्राप्त किए? तो ये भी इजी, हमें यहाँ मतों की कुल संख्या दे रखी है, तो सेवन फाइव डबल ज़ीरो, पिचहत्तर सौ में से बीस परसेंट मत तो अवैध घोषित हो चुके हैं, तो हम पहले तो अवैध मत निकाल देंगे। अवैध मत हमने यहाँ से माइनस कर बीस परसेंट अवैध मत निकाल दिए, तो जीरो, दो पंजे दस, जीरो हासिल लगा, दो सौ चौदह एक पंद्रह, तो यानी कि पंद्रह सौ मत जो हैं वो सात पाँच सौ में से अवैध है। तो वैध मत कितने हो गए? छः हज़ार। अब एक उम्मीदवार ने, एक उम्मीदवार ने क्या, एक ने कुल वैध मतों के पचपन परसेंट मत प्राप्त करे, यानी कि छः हज़ार में से पचपन परसेंट मत तो एक उम्मीदवार ने प्राप्त कर लिए, तो बचे कितने प्रतिशत? पैंतालीस परसेंट अंक जो किसने किसी दूसरे उम्मीदवार ने प्राप्त करे, प्राप्त करे। पचपन परसेंट तो एक उम्मीदवार ने प्राप्त कर लिए और बचे कितने? पैंतालीस परसेंट। पैंतालीस परसेंट मत किसी दूसरे ने प्राप्त करे, तो हमें दूसरे उम्मीदवार के मत पता नहीं, तो यानी कि पैंतालीस परसेंट पूछ रहा है वो, तो छः हज़ार का पैंतालीस परसेंट हम निकाल लेंगे, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, एक जीरो यहाँ लगा देता हूँ मैं पहले से ही, छः पंजे की तीस, जीरो हासिल लगा, तीन छः चौक चौबीस, पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, यानी कि जो तीस, जो दूसरा उम्मीदवार है उसने सत्ताईस सौ मत प्राप्त किए थे। अगला प्रश्न, एक दफ्तर में बहत्तर कर्मचारी चाय पीना पसंद करते हैं, चवालीस परसेंट कॉफ़ी पीना पसंद करते हैं। यदि प्रत्येक कर्मचारी दोनों में से एक अवश्य पसंद करें और चालीस कर्मचारी दोनों पसंद करें तो दफ्तर में कुल कितने कर्मचारी हैं? तो चाय पीने वाले कितने हैं? चाय पीने वाले बहत्तर प्रतिशत हैं और कॉफ़ी पीने वाले कितने हैं?
चौवालीस प्रतिशत है। ठीक है तो इन दोनों को हम जोड़ लेते हैं। चार और दो छः, सात और तीन दस और एक ग्यारह, एक सौ सोलह परसेंट। तो ये जो हम जानते हैं कि परसेंटेज हंड्रेड में होता है और ये जो सोलह परसेंट जो ऊपर जा रहा है ना, ये दोनों पीने वालों की संख्या है, दोनों पीने वालों का प्रतिशत है। ठीक है तो ये सोलह परसेंट जो है वो दोनों पीते हैं और दोनों पीने वालों की संख्या कितनी तरह की है, चालीस। तो हमें कुल कुल एक्स कुल मानना है एक्स का सोलह परसेंट बराबर चालीस के इक्वेशन कब सेट होती है, जब दोनों तरफ़ बराबर बराबर हो। जैसे कि जो चालीस कर्मचारी हैं वो दोनों पसंद करने वाले हैं और ये सोलह हमें दिया हुआ है, ये दोनों सोलह हमने निकाला है, ये दोनों दोनों चीज़ें पीने वालों का प्रतिशत है। तो प्रतिशत के बराबर हमने उनकी संख्या रख दी, तो एक्स इंटू सोलह प्रतिशत टच में बटे में सौ बराबर चालीस, चार चौक सोलह, चार एकम चार, तो एक्स बराबर एक हज़ार हो जाएगा, ये इधर जाएगा तो, और बटे में चार, चार से पच्चीस, दो सौ पचास। तो आंसर है कुल कितने कर्मचारी थे, ढाई सौ कर्मचारी थे। तो ये हमारा वीडियो यहीं ख़त्म होता है और ये चैप्टर भी हमारा यहीं समाप्त होता है। अब अगला चैप्टर हम बोडमास या फिर कोई अच्छा सा चैप्टर लिया जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।